आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies nature treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज किचन में पाए जाने वाले एक मसाले की बात करेंगे। Fennel Foeniculum vulgare Apiaceae family का ये प्लांट है, हाईली medicinal प्लांट है। आपके किचन में डिशेस की औषधीय प्रॉपर्टी को बढ़ाने के लिए कुलिनरी पर्पज़ से आप इसको यूज़ करते हैं। इसके पत्र आप देख रहे हैं, ग्रीन अवस्था में सौंफ लगी हुई है और इस सौंफ का उपयोग हम डायूरेटिक पर्पज़ के लिए करते हैं। कार्मिनेटिव ये होता है। डायूरेटिक का मतलब है कि डायूरेटिक पर्पज़ से इस्तेमाल करते हैं, डायूरेटिक मूत्रल का कार्य करते हैं, टॉक्सिन्स को रिमूव करने का कार्य करते हैं पेशाब के माध्यम से, और कार्मिनेटिव्स पेट में अफारा या गैस बनने की समस्या को दूर करते हैं, डाइजेशन को प्रॉपर करते हैं, पाचन का कार्य करते हैं, भूख को बढ़ाने वाले होते हैं, एसिड रिफ्लेक्स को दूर करने वाले होते हैं। मित्रों, एसिड रिफ्लेक्स की बहुत कॉमन समस्या है। अपचन के कारण एसिड रिफ्लेक्स होता है, ज़्यादा खा लेते हैं उसके कारण भी एसिड रिफ्लेक्स की समस्या हो जाती है, या फिर मानसिक तनाव के कारण भी एसिड रिफ्लेक्स की समस्या हो जाती है। तो उस सबसे निराकरण के लिए आप इसकी ग्रीन टी बनाकर सेवन कर सकते हैं। आप इसके leaves का ग्रीन टी बनाकर और इसके फ्रूट्स की ग्रीन टी बनाकर, इसके जो सौंफ होती है उसका ग्रीन टी बनाकर आप सेवन कीजिए। इसकी ग्रीन टी एंटीऑक्सीडेंट और फ्लेवोनाइड से परिपूर्ण होती है और फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग एक्टिविटी के माध्यम से शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का भी कार्य करती है। येलोइश कलर के सुंदर इन्फ्लोरेसेंस आप देख पा रहे होंगे। कुछ व्यक्ति इस इन्फ्लोरेसेंस, क्योंकि apiaceae का है और कुछ व्यक्ति इसके पोलन ग्रेन से सेंसिटिव होते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती हैं, लेकिन इसके फ्रूट की, इसके जो सौंफ होती है उसकी किसी भी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन नहीं होती है। और ये डाइजेशन के साथ साथ मित्रों हार्मोन लेवल पे कार्य करती है। किसी भी प्रकार का पेट में दर्द हो, चाहे वो खिंचाव के कारण हो गया हो या पेट में इन्फेक्शन के कारण दर्द हो, या फिर मित्रों मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स भी अगर हैं, उनको भी दूर करने का ये कार्य करती है, उनको ठीक करने का कार्य करती है, हार्मोन्स को रेगुलेट करने का कार्य करती है। आप इसकी ग्रीन टी बनाकर सेवन कर सकते हैं, आवश्यकता अनुसार उसमें आप शहद मिला सकते हैं। मित्रों, विभिन्न प्रकार के पेट के डिसऑर्डर्स को दूर करता है, क्योंकि इसके अंदर पाए जाने वाले जो घटक हैं वो वॉर्म्स को भी बाहर निकालने का कार्य करते हैं, मसल्स को रिलैक्स करने का कार्य करते हैं। इस प्रकार से आप देखेंगे कि किसी भी प्रकार का पेट का दर्द आसानी से ठीक हो जाता है। साथ ही इसकी जो रूट होती है, नीचे पाई जाने वाली जो इसकी रूट होती है, जो जड़ होती है, उसके अंदर laxative प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो पेट को साफ़ करने का कार्य करती हैं। इंटेस्टाइन या कोलोन में कोई इन्फेक्शन होता है उसको सही करने का कार्य करती हैं। कोलोन कैंसर की अगर समस्या हो गई है तो उसकी कंडीशन को सुधारने का भी ये कार्य करती हैं। इन्फ्लामेशन को कम करती हैं। इससे निकलने वाला जो तेल होता है उसमें प्रिजर्वेटिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कई फॉर्मुलेशंस, कई उत्पाद, कई न्यूट्रास्यूटिकल उत्पाद हम बनाते हैं अपने health को अच्छा रखने के लिए, तो हम नहीं चाहते कि उसमें हम सिंथेटिक प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल करें। तो नेचुरल पाए जाने वाले प्रिजर्वेटिव इसके तेल के अंदर होते हैं, उसको हम प्रिजर्वेटिव के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। वो हमारी फॉर्मुलेशन को सुरक्षित रखेंगे और आप अपनी फॉर्मुलेशन को अपने लिए उपयोग में ला सकते हैं, उसको आप संरक्षित रख सकते हैं, उसको स्टोर करके रख सकते हैं। कांच का कंटेनर उत्तम कहा जाता है फॉर्मुलेशन को रखने के लिए। तो इसके मसाज, इसके तेल से अगर हम मसाज करते हैं तो वो सोरियासिस की समस्या, इन्फ्लामेशन की समस्या, रिंकल्स की समस्या, उन सबको भी दूर करने वाला होता है। वास्ट थेरापेटिक एप्लीकेशन इसका ऑयल का होता है। इसके अंदर नेचुरल एस्ट्रोजन हार्मोन भी पाया जाता है। मित्रों, प्रेगनेंसी के समय ध्यान ये रखना है, ज़्यादा मात्रा में आपको फेनल का उपयोग नहीं करना है या फिर आपको इसको कंसनट्रेट के रूप में इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि ये प्रेगनेंसी के समय फीटस की ग्रोथ को प्रभावित कर सकता है, एबोर्टिफेशिएंट ये हो सकता है। इस बात की सेफ्टी का ध्यान रखिए। एक या दो कप ग्रीन टी पीना कोई नुकसान नहीं करता है, लेकिन इससे ज़्यादा मात्रा में अगर आप लेते हैं तो ये अबोर्टिफेशिएंट हो सकता है और फीटस की ग्रोथ को भी प्रभावित कर सकता है, क्योंकि ये प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाता है इसके अंदर पाए जाने वाला एस्ट्रोजेनिक हार्मोन। इस बात की सेफ्टी का भी आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। मसल स्पाज्म को दूर करने वाला, पेट को डाइजेशन को बढ़ाने वाला, भूख को बढ़ाने वाला, अल्सर की समस्या को दूर करने वाला, वॉर्म्स की समस्या को दूर करने वाला, हार्मोन्स को रेगुलेट करने वाला और galactogogue को कार्य करता है। माताओं बहनों में दुग्ध वर्धन का भी ये कार्य करता है। शिशुओं को जो माताएं बहनें दूध पिलाती हैं उनके लिए विशेष सहायक होता है। इसके पत्र का मित्रों, ज़्यादा गर्मी के कारण कई बार वोमिटिंग की समस्या हो जाती है। कोल वोमिटिंग का मतलब होता है वोमिट, उल्टी आना। तो उल्टी आने की समस्या को दूर करने के लिए आप इसके एरोमेटिक वाटर, इसके पत्र तोड़कर काढ़ा बनाकर सेवन कर लीजिए। इसको आप आँखों की रोशनी को बनाए रखने के लिए बादाम के साथ मिलाकर इसको पीस कर दूध के साथ सेवन किया जाता है। आँखों को ठंडक प्रदान करता है। Conjunctivitis, आँखों में रेडनेस हो गई है उसको दूर करने का कार्य करता है। आँखों की रोशनी को बढ़ाता है। मानसिक तनाव को रिलीज़ करने वाला होता है। मेंटल एंजाइटी, डिप्रेशन, नींद न आने की समस्या जिसको हम इंसोम्निया कहते हैं, उसको भी ये आसानी से दूर करता है। आप इसके चूर्ण का उपयोग दो से तीन ग्राम चूर्ण दूध के साथ अगर सेवन करते हैं तो आँखों की रोशनी बढ़ाता है और मानसिक तनाव को दूर करते हुए अच्छी नींद लाने का भी ये कार्य करता है। वास्ट थेरापेटिक एप्लीकेशन इस प्लांट का है। घर में, रसोई में आपके लिए न केवल एक ये मसाला है बल्कि महान औषधि है। आप इसको अपने घरों में, अपने गमलों में लगा सकते हैं। बीज के माध्यम से सहजता से हो जाता है।
तीन से चार महीने की ये क्रॉप है। आप अभी देख पा रहे होंगे इसके फ्रूट लगे हुए हैं और इसको हम इसको हार्वेस्ट कर लेते हैं। जब ये पीले फूल होते हैं उस समय कुछ लोगों को एलर्जी कॉज कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये फ्रूट की कोई ऐसी एलर्जिक रिएक्शंस नहीं होती हैं। जानकारी को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कल फिर सुबह मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।